सब फाइनली दोस्तों सलार का सेकेंड ट्रेलर आ चुका है वहाँ भाई साब आएम शौक दोस्तों कोई मुझे पानी तो भाई भाई क्या देख लिया मैंने छपरी गैंग छपरी गैंग भाई साब प्लीज डंकी वो हटा लो यहां से डंकी पोस्ट्मन कराओ भाई खतरना मुझ बंस वाले ट्रेलर आ गया है अब खांसार लाल होगा जियो दोस्तों अभी तक दोस्तों प्रभास की सबसे बढ़िया ट्रेलर लगा मुझे और यह फिल्म दोस्तों बाहु बली से भी तगडा करेक्शन करने वाली भाई बने रहो यार पूरे ट्रेलर का रिवी करू बाबा डंकी को कोई बचा लो डंकी बतारा सारा है मुझे भाई सची में वीडियो के अंतर बने रहो दोस्तों लाइक कमेंट करना एंड चैनल को सब्सक्राइब जूरू करना आए वीडियो शुरू करते हैं तो भाई लोगों सबसे पहले तो बता दू कि सलार के ट्रेलर बहुत इंतजार करवा दिया दो बजे ट्रेलर आना था और भाई साब बार बार पानी पी के मैं सोशल मीडिया ही देख रहा हूं हमबल फिल्म का क्या बोलते है चैनल देख रहा हूं कि कब ट्रेलर आएगा भाई ट्रेलर के लिए इतने जादा दिवानगी थी ना भाई अची हो भाई आग लगा दिया ट्रेलर ने मतलब यू कांट बिलिग दोस्तो अनिमल में जो आपने वाइलिंस देखा है ना भाई अनिमल से भाई सब डबल ट्रिपल चोगुना पंगुना मतलब कुछ भी कहलो यहार भाई इतना एक्शन आपने नहीं देखा होगा और मैं जूट नहीं बोल रहा कुछ हेटर लोग ट्रोल करेंगे लेकिन वह क्या बलेंगे वह भी बताऊंगा भाई ट्रेलर की सुरुवात होती है जी हां हमबाले फिल्म पाच भासाओं में ट्रेलर को रिलीज किये है ट्रेलर दो मिनट चोगों सेकिंड का है जो मैंने बताया था आपको तीन मिनट से लेकर 3 मिनट 20 सकिंड के आसपास त्रेलर होगा बहें ट्रेलर ने जो बवाल काटी दिया है घदर बचा दिया है जी हो दोस्तों अभी तक तो हमने सेंपल देखा यार पर शारत नील ने सिर्फ सैंपल नम्बूना दिखा है था और भाई सब बुक माई ने बोले है ना अब खानसार लाल होगा ओ भाई साब वह ब्लड बास दोस्तों जैसा कि कहा तक परभास ने कि खून की नदिया बहा देंगे भाई खून की नदिया बैच चुकी है यह फिल्म दोस्तों अपने आप में एक यूनिवर्स एकस्पैंडबल आप एक पार्ट में नहीं समझ पाऊगे सलार को दो पार्ट दोस्तों आने वाले हैं और सबसे बड़ी बात है यह क्या दोस्तों भाई सम्में विलन कौन जी है दोस्तों ट्रेलर से पता चल गया कि विलन असली कौन है भाई सची मता रहा हूं ट्रेलर की सिर्वात होती है आपको बता दू कृथिविरा सुकुमारन और जो उसका दोस्त होता देवा उन दोनों की दोस्ती से उसमें एक कहानी दिखाई गई है जो वोईस डबिंग चल रही है साथ ही साथ स्टोरी टेलिंग के हिसाब से दोस्तों पूरा ट्रेलर काट र रही है और धीरे धीरे उस कल्चर ने एक समराज बना दिया जिसका नाम है खांसार यह कहानी खांसार के इर्द गीर्द घूंती है खांसार के अंदर दोस्तों बता दू कि जो पर्शन समराज का सुल्तान होता है यानि कि पिथविदा सुकुमारन भाई साहब वह में राज होने के बाद इतने सेना सेना होने के बाद है सेना पती होने के बाद है मतलब इतने सारी आर्मी के बाद भी उसको सिर्फ एक ही आर्मी पर भरोसा है वो है वन मैन आर्मी डाट इस कॉल्ड देवा परभास और सलार भाई साहब अपने दिल की बात उसको बताता है और जब द श्यावत ने चूतिया काट दीया था भाईसभा या निकिए परवास का लेकि यह रेवल इस्टार यह है परवास की फिल्म ज किया है पूरे में, किन नहीं है दो दोस्तों की कहानी है बाई यह स्टोरी सिंपल नहीं है इस स्टोरी में इतना ज्यादा इतना ज्यादा गहराई है ढाई आप खो जाओगे और इसका ना वास्ट है न भाई आपको समझने के लिए मतलब पूरी फिलम को दिमाग से समझना पड़ेगा भाई यह कबजा की सच्टी कोपी नहीं है ना कबजा है ठीके यह सलार है सलार सेना पती वन मैन आर्मी इसके बाद दोस्तों आपको बता दूब कि डायलोग एक से बढ़कर है इसके बाद सुर्ती हसन के एंट्री होती है अलकोहल मांगती है कॉमेडी भी थोड़ा बहुत इसके बाद दोस्तों मनार आर्मी मतलब देखो यह पूरी कहानी खांसार के अंदर अपने लोग ही होते हैं और अपने लोग ही न सक्याब होते हैं सतरंज की बादी चल रहे होते हैं राज तंतर चल रहे होते हैं और अपन विलन कौन होगा पूरी फिलम में जिस बंदे को मारता है कूरता है पीड़ता है भाई सब खूंके नदिया बहाता है परभास भाले से चाकू से मशिन गण से वह सब तो दिखा रहे हैं असली विलन कौन है भाई सब कौन है दोस्तों ट्रेडर देख कर कमेंट करके बताओ परदोसे में कि मैंन करके बताओ मैं कि में विलन मुझे कमैंट करके बताओ इसके बाद भाई को कश लोगों को थवासा लगया लगा ये यह color grading उस theme के coding ही बना रखी है ठीक है और के जी अब से भाई हमने के जीप में कुछ नहीं देखा था भाई पूरे ट्रेलर के अंदर सिर्फ और सिर्फ action ही action है एंड टीजर में जो action दिखा था वह action इसमें है नहीं वह अलग action है मतलब पूरे नए दोगे जो को मैं त्यार इस ट्रेलर को सच बतारो पांच में से दस चार दूँगा और रही बाद डंकी की भाई साब रमया वस्तामया छपनी लोग जाओ भैया सलार के ट्रेलर को देखो भैया बाई डंकी भूल जाओगे भैया पांसो रुपे की दिहारी पे मत जाओ भैया सलार का क्लेक्शन रियल होगा भैया क्योंकि डंकी लुट पूट गया अब तो देखने के बाद डंकी वाकिए में लुट पूट हो जाएगा और डंकी का हो गया आगो हैं बधбо böyle कमेडी मुझे बातों मुझे तो बैль क्रोंड मुजिक विर बाई kमाल कर लगा ऑसम भैक ग्रांड मुजिक एक स्टारोर तो बैग्रांड मुजिक के लिए दूए था जेंड़ का लगा रीवी इह एक बाई कली कि बाता जेंड हं लिए हग्रण कर तो लेक